धार में जशने ईद मिलादुन नभी के परवपर करोना गाइडलाइन्स के चलते छोटे रूट पर ईद मिलादुन नभी का जुलूस निकालने की अनुमती मिलने के बाद जब जुलूस पिजारवारी मस्जित के बाहर पहुचा तो पुलिस ने छोटे रूट की और जुलू केट्स हटा कर आगे बढ़ने लगे जिसे पुलिस रोक नहीं पाई वहीं जुलूस जब मोहंटा की चुराहे पहुचा तो एस पी आदित प्रप से ही द्वारा माइक से लोगों को समझाईश भी दी गई परंतो आक्रोशित समाज जन्द आगे बढ़ गए पुलिस ने एक ब अपरागत मार्गों से जुलूस निकाला आपको बता दे कि जुलूस मार्ग पर कवरेज कर रहे कुछ मीडिया कर्मियों के साथ अलग-अलग स्थानों पर अबदरता करते हुए केमरे चीनने का प्रयास किया जिसके विरोध में मीडिया कर्मियों ने इस्थानी कंट्रोल पर कलेक्टर SP को आवेदन दे कर दोश्यों के खिलाफ सक्त कारवाई करने के मांग की है इस हलकी जड़प के बाद शांती से जुलूस निकला और अपने गंतव्य पर आकर समापत हुआ जुलूस के बाद फातेहा के साथ अमन चेन की दुआ की गई और जुलूस का समापन ह जुलूस के निकल जाने के बाद पिपली बाजार में बहुसंक्य समाज के लोग एकत्रित हो गए और प्रशासन के खिलाप नारे बाजी करने लगे जिनने CSP व अन्य पुलिस अधिकारियों ने समझा कर पुलिस थाने भेजा धार से सुरेश्टिवारी की रिपॉर्ट सर आज लाठी चाहर हुआ मिलाद लभी का जुलूस था उसके लिए रूट तैक किया गया था लेकिन फिर लोगों की ने कुछ लोगों ने जिद की कि जो परंपरागत रूट है उसी पर उन्हें निकालना है उसको लेके कुछ शेतानी तर्व है वो उस जुलूस में अधिस्पर्स हो गया है और नगर में शांती तर्वारी भी थी जुरूस में जब की द्रावन चाहिए ने कि देखिए उसमें जो और जो अन्य लोग है उन्हें चिनित क्या जाएगा और जो भी इसमें दोशी है उनके खिलास करवे की जाएगा पुलिस कर्मियों को भी चो कर देखिए जो भी आप शिकायत कर दीते हैं उसके इन्वेस्टिगेशन करके जो सही कारवाई है कर देंगे